कॉंग्रेस ही सत्ता के अंदर थी कॉंग्रेस के ही यूपिये के लोगों ने सरकार ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक एफिडेविड दे दिया था कि ना राम सेतु है राम कालपनिक है इस परकार का एफिडेविड अगोई कर रहा है तो वही लोग राजनीती कर रहे हैं और मैं यही कहूंगा कि भगवान शिरी राम उनको भी सद बुद्धी दे और वो भी ठीक रास्ते पर चलें। कॉंग्रेस के राम मंदर की प्राण प्रतिष्ठा निमंतर्ण को ठुकड़ाने के बाद बराड़ा पहुँचे भाजपा प्रदेशा अध्यक्ष नायाप सिंग्स्यानी ने कॉंग्रेस के लिए भगवान राम से दुआएं मांगी हैं। उन्होंने कहा कि भगवान शिरी राम कॉंग्रेस को सद बुद्धी दें ताकि वो सही रास्ते पर चल सकें। भगवान शिरी राम के मंदिर की कमेटी बनी होई है। अरूस निमंतरन को उन्होंने ऐसे विकार किया। वो दुर्भाग्यपुर्ण है। और वो इस प्रकार का अरोप प्रत्य रोप चल रहा है। हम इस बात को बार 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 कहते हैं। कि इस दलगत राजनीती से उपर उट करके हमने अपनी जो धार्मी का हमारी संस्क्रीती है उसका स्रक्षन करना चाहिए। प्रतु उसको एक विशेस विक्तियों के साथ जोड़कर के कॉंग्रस ने जिस प्रकार का दुस्परचार कर रही है। क्योंकि हमने देखा है कि जब कॉंग्रस ही सत्ता के अंदर थी। कॉंग्रस के ही यूपिये के लोगों ने सरकार ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक एफिडेविड दे दिया था कि ना राम सेतु है राम कालपनिक है। इस प्रकार का एफिडेविड अगर राजनेती कोई कर रहा है तो वही लोग राजनेती कर रहे हैं। भारतिय जनता पार्टी तो सरव, धरम, संभाव जो भगवान शिरी राम का आदर्स है उसको लेकर के आगे काम कर रहे हैं। और वह लोग इसको प्रराजनेती कर रहे हैं। वह कॉंगरस के लोगों ने अभी पीछे देखा भी है जब भगवान सिरी राम के मंदिर का फैंसला आना था। वह कॉंगरस के ही बड़े नेता थे जो चीफ जिस्टिस ओफ इंडिया के सामने खड़े हो गए थे। 56 एड़ोकेट्स को लेकर के कि भगवान राम के मंदिर के उपर फैंसला मत सुनाना नहीं तो देश के अंदर एक अलग का वातावरण पैदा हो जाएगा लोगों में दंगे हो जाएंगे इस परकार की भासा कॉंगरस के बड़े नेताओं ने चीफ जिस्टिस ओफ इंडिय के सामने रखी प्रंतु माननीय सरवोच नियल्य ने देश के 140 क्रोड लोकों की भावनाओं को देखते वह फैंसला दिया, आज भव्य मंदिर का निर्मान हो रहा है, 140 क्रोड लोकों की भावनाओं की आस्थां का केंदर बिंदु भगवान सिरी राम है प्रंतो इस परकार की अगर वो राजनीती करते हैं वो दुर्भाग्या पुर्ण है हमने इस दलगत राजनीती से उपरूट करके काम करना चाहिए और मैं यही कहूंगा कि भगवान शिरी राम उनको भी सदबुद्धी दे और वो भी ठीक रास्ते पर चले बतादें कि 22 जनवरी को अयुद्ध्या में राम मंदर में आयोजित भवे कारिक्रम से पहले प्रदेश के अलगलग धार्मिक स्थलों में स्वच्छता अभ्यान शुरू किया गया है इसकी शुरुआत जिला अंबाला के मुलाना इस्थित सिरस गड में गुरु रविदास आशुरम से भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष नायाप सैनी ने की वहीं उन्होंने कहा कि 500 सालों के इंतजार के बाद अयुध्या में श्री राम जन्म भूमी पर प्रभू श्री राम के भवे मंदर बना जहां 22 जन्वरी राम लला प्रांट प्रतिश्टा होगी और ये क्षण हम सभी देशवासियों के लिए गौरव का क्षण है बराड़ा से अनिल कुमार शर्मा की रिपोट हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद